सभी को नमस्कार। आज की जो अपठित काव्यांश की कविता है, इसमें मैं आपको ये बताऊंगी कि अपठित काव्यांश को किस प्रकार से हल किया जाए और साथ ही एक उदाहरण करके हम ये देखेंगे कि इसके प्रश्न किस प्रकार से आ सकते हैं। तो आज की यहाँ कविता है, मैंने देखा एक बड़ा बरगद का पेड़ खड़ा है। इस कविता को सबसे पहले हमें पढ़ना होगा, उसके बाद इसके प्रश्न हमें पढ़ने होंगे। तो इसमें हमारा जो पहला प्रश्न आ रहा है, इस कविता में बरगद तथा छोटे पौधे किसके प्रतीक हैं? कविता को देख करके आपको पता चल जाएगा कि कविता में बरगद माता-पिता या अभिभावकों का तथा छोटे पौधे नन्हे नन्हे बच्चों का या नई पीढ़ी का प्रतीक है। इसमें दूसरा प्रश्न बनता है, पहले अंश में पौधे अपने आप को खुशकिस्मत क्यों समझते हैं? खुशकिस्मत इसलिए समझते हैं क्योंकि बरगद उन्हें सब मुसीबतों से बचा लेता है, उसके होते हुए वे सुरक्षित अनुभव करते हैं। एक और इसमें जो प्रश्न आ रहा है अपठित काव्यांश में, वह है, दूसरे अंश में पौधे असंतुष्ट और रुष्ट क्यों हैं? रुष्ट इसलिए हैं, रुष्ट यानी नाराज होना होता है, क्योंकि वे बरगद को अपने विकास में बाधा मानते हैं। क्या मानते हैं कि बड़ा वृक्ष जो है वो हमें विकास नहीं करने दे रहा है। एक नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर बन रहा है कि पौधे स्वयं को बदकिस्मत क्यों समझते हैं? बदकिस्मत इसलिए समझते हैं क्योंकि उन्हें आने वाले संकटों को स्वयं झेलने का अवसर नहीं मिल पाया, इसलिए उनका विकास भी नहीं हो रहा है, यह सोच रहे हैं। यहाँ पर नई पीढ़ी की और पुरानी पीढ़ी के बीच की जो तुलना है, उनके विचारों की तुलना यह बताई गई है इस कविता में। फिर प्रश्न बनता है कि विकास के लिए क्या आवश्यक है? इसका जवाब कविता के अनुसार यह है कि विकास के लिए यह आवश्यक है कि मनुष्य अपनी चुनौतियों से स्वयं निपटे, खुद अपने कार्य करे, तभी वह विकास कर सकता है। प्रश्न आ जाता है कि इस पद्यांश का शीर्षक लिखिए। शीर्षक का प्रश्न लगभग हर काव्यांश में आ जाता है, तो आप इसे पढ़कर भी समझ सकते हो, इसमें अपने अनुसार कोई शीर्षक बना सकते हो। हमने इसका शीर्षक जो है नन्हे पौधों की पीढ़ियाँ या पीढ़ियों का अंतर, इस तरह से हम इसके दो शीर्षक बना सकते हैं। और यह कविता हरिवंश राय बच्चन जी के द्वारा लिखी गई है, ये भी हमें पता होना ज़रूरी है। कुछ हम कविताएं पढ़ लेंगे तो इससे हमें पता चल जाएगा कि हम किस प्रकार के काव्यांश को कैसे सॉल्व कर सकते हैं। एक इसी से संबंधित प्रश्न आ जाता है इसी प्रकार का, जिसमें इसका सार लिखिए। ज़्यादातर काव्यांशों का सार पूछ लिया जाता है, तो इसमें सार इस प्रकार से है। पहले की पीढ़ियाँ ऐसी थी जो अपने बड़े बुजुर्गों को धन्यवाद देती थी, वे उन्हें अपना संरक्षक तथा हितैषी मानती थी।
लेकिन आज की पीढ़ी उन्हें अपने विकास में बाधा समझती है, मानती है। यह हमारा दुर्भाग्य है नई पीढ़ियों का। इस प्रकार से हम इसमें खुद हम पढ़ करके भी उसके सारांश को लिख सकते हैं। जो भी अपठित काव्यांश है वो हमारे सामने एक नई पढ़ी हुई कविता होती है और उसे सॉल्व करने के लिए हमें पहले उसे पढ़ करके उसका अर्थ समझना ज़रूरी होता है और उसका मनोयोग से पढ़ना बहुत ज़रूरी है। मन लगा करके हमें उसका पढ़ना बहुत ज़रूरी है। फिर हम प्रश्नों को पढ़ेंगे और कविता में जो रेखांकित हैं उन्हें कर लेंगे, रेखांकन कर लेंगे कि कहाँ कहाँ हमारे सवालों के जवाब हमें मिल रहे हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि पूरी कविता का अर्थ या शब्द आपको समझ में आ जाए, उसका बस मूल भाव यदि आपको समझ में आ गया है तो अगर आपको कविता समझ में ना भी आ रही है तो आप स्वयं से एक प्रश्न करें कि मैं क्या पढ़ रहा हूँ, किसके बारे में पढ़ रहा हूँ। इससे आपको मूल भाव को समझने में आसानी होगी। और जो भी प्रश्नों के उत्तर आप लिखें बिल्कुल स्पष्ट रूप से लिखना शुरू कर दें। और कई बार प्रतीक का अर्थ का प्रयोग कर लिया जाता है, प्रतीकार्थों का प्रयोग कर लिया जाता है, जैसे सामने कोहरा घना है और मैं सूरज नहीं हूँ। इस प्रकार से कोहरा किसका, कोहरे का प्रतीक नहीं है, यहाँ पर निराशा का प्रतीक है। तो अधिकांश कविताओं में प्रतीकात्मक शब्दों का प्रयोग कर लिया जाता है और ऐसे स्थानों पर आप स्वयं ध्यान रख करके कविता के मूल भाव को समझ सकते हैं। और मैं समय समय पर आपको अपठित बोध काव्यांश की कविताएं उपलब्ध करवाती रहती हूँ, तो आप देखते रहिए हमारा channel. Thank you for watching.